फ्रेंड्स, कल बाजार में भयंकर गिरावट हुई थी, करीब 1700 पॉइंट के आसपास sensex में गिरावट हुई थी और सबसे ज़्यादा भयंकर लॉस हुआ है फाइनेंशियल सेक्टर और बैंकिंग सेक्टर को, बहुत ही ज़्यादा गिरावट हुई थी। और वहीं पर आज फिर से बाउंस बैक देखने को मिल रहा है, वहाँ से निचले लेवल से खरीदारी शुरू हुई है। वैसे तो आज हॉलीडे का दिन है, गवर्नमेंट हॉलीडे है, क्योंकि चैत्र नवरात्रि का आज पहला दिन है और साथ में आज चेटीचंद और गुड़ी पाड़वा भी है, तो इस वजह से लोग हॉलीडे मूड में है। लेकिन जो भी खरीदारी हो रही है पॉजिटिव खरीदारी हो रही है, क्योंकि काफ़ी कल बड़ी गिरावट हो चुकी थी। तो आगे अब क्या संभावनाएं बन रही है, क्या फिर यहाँ से तेज़ी की संभावना बन रही है या फिर ये थोड़ा सा एक रिलीफ मिला और एक भयंकर बड़ी गिरावट की संभावना अभी भी बची हुई है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम उसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। और इस समय कौन से ऐसे शेयरों में हमें निवेश करना चाहिए जो हमें बहुत ही रीजनेबल प्राइस में अब मिल रहे हैं, क्योंकि काफ़ी करेक्शन आया है, तो क्या खरीदारी की जा सकती है और कौन से सेक्टर में की जा सकती है जिससे बहुत जल्द हमें अच्छा प्रॉफिट मिल सके। और हमारा अगर लॉन्ग टर्म व्यू है तो कौन से शेयरों में इस समय निवेश कर लेना चाहिए जो हम अगर हम साल भर रखें तो अच्छा हमको रिटर्न मिल सके। तो इसके लिए हम रिसर्च एनालिस्टों की राय भी लेंगे। जाने माने रिसर्च एनालिस्ट Sanjiv Bhasin की तरफ से भी तीन स्टॉक आपको रिकमेंड किए जा रहे हैं, उनके भी ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मंगलवार को कारोबार के दूसरे दिन share bazar में बढ़त के साथ में चल रहा है। सुबह शुरुआती बढ़त के साथ हुई थी, 108 अंक और Nifty में 54 अंक की शुरुआत से पॉजिटिव शुरुआत हुई थी। बीएसई में शामिल 32 इंडेक्स में से आज 31 इंडेक्स में बढ़त के साथ ही खुले थे। वही 23 सेक्टर में से 20 सेक्टर बढ़त के साथ खुले थे। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के शेयर में सबसे ज़्यादा उछाल है, यानी 12% की तेजी देखने को मिली। इससे पहले सोमवार को कोरोना और लॉकडाउन के चलते share market में भारी गिरावट देखने को मिली थी, क्योंकि जो पेशेंट है कोरोना के लगातार वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर आ रहे हैं और ऊपर से लॉकडाउन की पूरी संभावना बन चुकी है और इसी वजह से कल पूरा बाजार सहम गया था। इसकी वजह से कल 1707 अंकों की गिरावट हुई थी, यानी sensex forty seven thousand eight hundred eighty three पर आ गया और वही Nifty में 524 अंकों की गिरावट हुई, यानी 14,310 पर आया। sensex में शामिल 30 में से 29 शेयरों में गिरावट थी। आज एशियाई बाजारों की बात करें तो हांगकांग का हैंगसेंग इंडेक्स 322 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। चीन का शंघाई कॉम्पोजिट इंडेक्स भी 0.27 अंक मामूली गिरावट के साथ में ही है और कोरिया का कॉस्पी इंडेक्स 28 अंकों की बढ़त के साथ में ट्रेड कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया का ऑल ऑर्डिनरी इंडेक्स 4 पॉइंट बढ़त के साथ में ट्रेड कर रहा है और जापान का निक्केई इंडेक्स 288 पॉइंट ऊपर कारोबार कर रहा है। तो कुछ पॉजिटिव ही सिग्नल मिल रहे हैं एशिया बाजार से भी। और अमेरिकी बाजार में कल गिरावट देखने को मिली थी, करीब पॉइंट वन सिक्स प्रतिशत की गिरावट डाउ जोन में थी, तो वहाँ पर गिरावट थी। लेकिन आज माहौल थोड़ा एशिया के बाजार के लिए पॉजिटिव है। और एफ I I और डी I I के डेटा की बात करें तो ट्वेल्व अप्रैल को एफ I I ने one thousand seven hundred forty six crore rupees और घरेलू संस्थागत निवेशक जो हमारे डी I I है उन्होंने two hundred thirty two point seven six crore rupees के शेयर खरीदे थे। निचले भाव से काफ़ी खरीदारी भी की क्योंकि बाजार में काफ़ी गिरावट हुई थी और अभी भी एफ I I का निवेश हमारे बाजार पे बना हुआ है, उनको हमारा जो बाजार पे रुझान है वो बना हुआ है। और इसके पीछे जो वजह है, सबसे बड़ी बात यह है कि एक पॉजिटिव न्यूज़ भी निकल कर आई है, क्योंकि रसिया की जो रशिया की वैक्सीन स्पुतनिक वी को भी परमिशन मिल चुकी है, यानी आगे से वो भी हमारे लिए अवेलेबल हो जाएगी। यानी आने से आगे से अभी वो भी हमारे यहाँ वैक्सीन अवेलेबल हो जाएगी, तो तीन वैक्सीन हो जाएगी। और भी पाइपलाइन में बहुत सारी वैक्सीन है, तो इससे अब एक डर की जो भावना है लोगों में कम हुई है कि आने वाले समय में सबको वैक्सीनेशन हो जाएगा, तो जो कोरोना का जो बहुत बड़ा जो कहर है, जो डेथ रेट है वो कम हो जाएगी। इस वजह से पिछली बार जितना पैनिक माहौल इस बार नहीं बनेगा और इसी वजह से आज बाज़ार थोड़ा संभल गया है। तो आगे थोड़ी सी और इसमें संभावनाएं बन रही है, तो आपको इसमें ज़्यादा इतनी अभी डरने की जरूरत नहीं। इस समय आपको अच्छे वैल्यूबल स्टॉक में निवेश करना चाहिए जिससे आपको आने वाले समय में अच्छा खासा रिटर्न मिल सके। तो इसलिए आपको Sanjiv Bhasin की तरफ से भी राय दी जा रही है उनकी तरफ से निवेश के लिए कि आपको कौन से शेयर में निवेश करना चाहिए। जैसे आपको पता ही है आई I F L के सिक्योरिटीज़ के डायरेक्टर Sanjiv Bhasin share bazar का काफ़ी उनको अनुभव है, तीस साल से पिछले वो बाजार से जुड़े हुए और उनकी दी हुई राय से काफ़ी लोग अच्छा पैसा भी कमाते हैं। और Sanjiv Bhasin ने कहा है कि बाज़ार में दो तीन दिन ऐसा माहौल दिखाई दे सकता है, उसके बाद इसमें तेज़ी नज़र जरूर आएगी और आपको ये बाज़ार दौड़ता हुआ दिखाई देगा। इसलिए निवेशकों के लिए ये मनपसंद स्टॉक खरीदने का अच्छा मौका है। बाज़ार में बढ़िया करेक्शन आया है, इस अवसर को खरीदारी करके आपको अच्छे निवेश कर लेने चाहिए। अगले पंद्रह दिनों में बाज़ार आपको ऐसा मौका देगा जो आगे के छः महीनों तक नहीं मिलेगा। इस समय स्पुतनिक वैक्सीन को मंजूरी मिली है और वैक्सीन बाजार में आने से चिंताएं दूर होगी। Sanjiv Bhasin ने कहा कि कल मैंने आपको आईटीसी खरीदने को कहा था, आज वो अंडर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन यदि आपको कम भाव में वैसा ही एफएमसीजी का स्टॉक मिले तो नेस्ले जैसा महंगा स्टॉक क्यों खरीदा जाए। तो उन्होंने एफएमसीजी के सेक्टर के लिए जो आईटीसी की रिकमेंड की थी, मैं भी आपको करता हूँ। आईटीसी में आपको निवेश करना चाहिए, हर गिरावट पे आपको खरीदना चाहिए। आईटीसी आपको आगे जाकर मालामाल करने की पूरी संभावना रखता है। आज की उनकी जो पहली रिकमेंडेशन है वो है एम एंड एम खरीदारी की सलाह दी। उन्होंने कहा है कि कल भी उन्होंने इसकी खरीदारी की सलाह दी थी, आज भी वो इसे 775 के भाव से खरीदारी के लिए कह रहे हैं और इसको आपको 850 के टारगेट के साथ खरीदारी करनी चाहिए। इसके साथ ही इसको आपको सुरक्षित निवेश के लिए 745 का एक स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए। हालांकि उन्होंने कहा कि दिवाली तक इसका 1000 का हिस्सा जाने की पूरी संभावना है। सेकंड जो उन्होंने पिक दी है वो है आरबीएल बैंक। दूसरे Sanjiv Bhasin ने कहा कि आरबीएल बैंक में खरीदारी की सलाह दी जा रही है। उन्होंने कहा कि मैंने इसे आपको 184 खरीदने को कहा था, आज इसे 184 का स्टॉप लॉस लगाकर अपनी पोजीशन को डबल करने को कह रहे हैं। आरबीएल बैंक के नंबर इस बार बहुत अच्छे आने वाले हैं। उन्होंने कहा है कि इस स्टॉक को आप 190 के स्तर पर खरीदना चाहिए और इसमें आपको 240 का लक्ष्य देखने को मिलेगा।
और सुरक्षित निवेश के हिसाब से 184 का आप स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं। तो आपको 190 के आसपास खरीदारी की सलाह दी जा रही है 240 के लक्ष्य के साथ में। कोटक एएमसी के एमडी और सीईओ नीलेश शाह की तरफ से भी बाजार को लेकर उनकी राय दी जा रही है। उनका कहना है कि नौ नौ वर्ष पर बाजार में रौनक लौटी है। आज के कारोबार में Nifty 14,350 के पार निकल चुका है। रिलायंस, एचडीएफसी, ट्विंस और आईसीआईसीआई बैंक ने तगड़ा सपोर्ट मिल रहा है। 400 अंकों के उछाल के साथ Nifty में बैंक सबसे ज़्यादा एक्शन में है। 400 अंकों के उछाल के साथ Nifty बैंक सबसे ज़्यादा एक्शन में है। मिड कैप इंडेक्स में भी करीब दो प्रतिशत की तेजी है। ऑटो, रियल्टी और एफएमसीजी सेक्टर में भी तेजी बनी हुई है। बैंकिंग शेयरों में जबरदस्त कम बैक देखने को मिल रहा है। Nifty पीएसयू बैंक इंडेक्स करीब दो प्रतिशत ऊपर है। एसबीआई, पीएनबी, बीओबी में अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही है और बैंक ऑफ महाराष्ट्र तो करीब बारह प्रतिशत के आसपास दौड़ चुका है। मेटल शेयर में कल भारी गिरावट से रिकवर हो चुके हैं। Nifty मेटल इंडेक्स करीब तीन प्रतिशत की छलांग लगाई है। सेल, हिंदाल्को, टाटा स्टील और मोइल थ्री तीन से छः प्रतिशत का उछाल देखने को मिल रहा है। फर्टिलाइजर शेयरों में भी जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। फैक्ट एट परसेंट दौड़ा है और G S F C, R C F और एनएफएल में अभी अच्छी खरीदारी देखने को मिल रही है। Nifty आईटी इंडेक्स भी दूसरे दिन गिरावट का दौर देखने को मिल रहा है और टीसीएस के नतीजों के बाद में उसमें नतीजों के बाद उसमें मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। ये करीब चार प्रतिशत नीचे डाउन हो चुका है। टीसीएस के मैनेजर ने कहा कि ग्रोथ बढ़ने से मार्जिन में सुधार हमारा होगा, ऐसा उनके टीसीएस के मैनेजमेंट ने कहा है। कोटक एएमसी के एमडी और सीईओ नीलेश शाह ने कहा है कि बाजार की गिरावट में खरीदारी का ये अच्छा मौका है। इसके अलावा नीलेश शाह ने कहा है कि इस समय प्राइवेट बैंकों में और साथ में फाइनेंशियल सेक्टर के शेयरों में निवेश करना चाहिए, अच्छा मौका है। कोरोना लॉकडाउन की आशंका से बाजार में फैली अफरा तफरी पर बात करते हुए नीलेश शाह ने कहा कि लॉकडाउन अगर हो, होगा भी तो स्थानीय रहेगा। इसके अलावा ये रोटेशनल और छोटी अवधि का होगा, इससे इकोनॉमी पर वो बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला। इसके अलावा कोरोना की दूसरी लहर का उतना असर नहीं बड़ा हो पाएगा जितना पहली बार हुआ था। इस बार हमारे पास काफ़ी तरीके हैं, इसके लिए हम लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है। और भारत में तेज़ी से वैक्सीनेशन भी हो रहा है। भारत कोरोना की वजह से थोड़ा चिंतित ले है, लेकिन लॉन्ग टर्म निवेश के इस गिरावट को अवसर बनाए और अच्छे क्वालिटी के शेयरों में निवेश करें और अपनी मजबूती अपनी बढ़ाए पोर्टफोलियो की। तो ये इस समय आपको निवेश का मौका है, क्योंकि कोरोना की जो दूसरी लहर है वो इतनी घातक नहीं हो सकती, क्योंकि अब वैक्सीनेशन बहुत ज़ोरों से चल रहा है। और एचडीएफसी सिक्योरिटीज़ के विनय रानी का कहना है कि 12 अप्रैल को Nifty ने एक ही दिन में तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट दिखाई और हफ्ते की शुरुआत कमजोरी के साथ हुई थी। 26 फरवरी 2021 के बाद ये एक दिन में आई सबसे बड़ी गिरावट थी। Bank Nifty में और बड़ी गिरावट देखने को मिली और कल के कारोबार में ये पाँच प्रतिशत टूटे थे। कल के कारोबार में Bank Nifty Nifty अठारह दो हज़ार बीस के बाद सबसे बड़ी सिंगल डे गिरावट देखने को मिली हमें। ऐसे सेक्टर जिनमें मीडियम लॉन्ग टर्म में मजबूती दिख सकती है तो उन सेक्टर में आपको निवेश करना चाहिए। फार्मा, हेल्थ केयर, आईटी और केमिकल सेक्टर में आपको निवेश करना चाहिए और इनमें आपको अच्छा आगे मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अच्छे क्वालिटी स्टॉक में फार्मा सेक्टर वगैरह में, हेल्थ केयर सेक्टर में और बैंकिंग सेक्टर में निवेश करना चाहिए।
और इस गिरावट को अपना मौका बनाना चाहिए। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, अभी एक तरफा इसमें बड़ी तेज़ी की संभावना अभी भी नहीं बन रही है, क्योंकि फिर से बाजार में अप डाउन चलेगा, क्योंकि जो कोरोना की वजह से जो माहौल है वो बिगड़ा हुआ है। साथ में हमारे जो महंगाई दर है वो भी आ गई है, मैन्युफैक्चरिंग जो डाटा है वो भी कमज़ोर है और इसी वजह से थोड़ा सा बाजार पे दबाव है। तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा सोच के और लॉन्ग टर्म नजरिया रख के ही निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.